नमस्कारम सद्गुरू, हम में से अधिकांश लोंग रोज मर्रा के जीवन में परायणम करते हैं। भगवान विश्नु की स्थुती में विश्नु सहस्रु नामम, रुद्रम चमकम और ये सब। कहा जाता है कि सही स्वर और ले में पाठ करने पर ये प्राणायाम के बराबर होता है। देखिए, जैसा कि मैंने पहले कहा, संस्कृत भाशा और मंत्रों का आपके उपर एक खास असर होता है। अगर उसे पूरी निष्ठा और समझ के साथ किया जाए तो हाँ, वो आपके अंदर एक खास मात्रा में स्पेस, एक खास मात्रा में उर्जा पैदा करते हैं। उसे प्राणयाम कहना ठीक नहीं होगा, क्यूंकि एक प्रक्रिया के रूप में प्राणयाम मंत्रों के उच्चारण से अधिक गहराई तक जाता है। प्राणयाम का उतना आसर हो सकता है। पर अगर आप सोच रहे हैं कि यह प्रार्थ्ना है, जो भगवान तक पहुँचने वाली है और आपके साथ चीज़ें होने वाली हैं, यह गलत समझ है। प्रार्थ्ना कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप करते हैं। यह ऐसी चीज है जो आप बन जाते हैं। प्रार्थना एक गुण है। प्रार्थना कोई काम नहीं है जो आप करते हैं। एक सुन्दर कहानी है। एक बार अमेरिका का एक Baptist missionary Siberia के एक सुदूर हिस्से में गया। वहां जब वो शहर में गया। क्यूंकि वो लोगों को अपने महान धर्म में धर्मांतरित करना चाहता था। उसकी समझ में बाकी सभी नास्तिक हैं। वहां उसने पाया कि लोग तीन संतों की चर्चा कर रहे थे जो Siberia की एक विशाल जील में एक छोटे से दूईप पर रहते थे। तो वो देखना चाहता था कि ये तीन संत कौन हैं। वो एक नाव और मला के साथ जील पार करके वहां पहुँचा। फिर उसने पाया कि ये लोग पूरी तरह से अनपढ़, अशिक्षित, गढ़री थे। उसने जाकर इन लोगों को देखा, वो गंदे लग रहे थे और ये तीन लोग एक दूईप पर किसी तरह रह रहे थे, वो जंगली लग रहे थे। उसने उनसे पूछा, ठीक है, ये क्या है और आप कौन सी प्रार्थना करते हैं। पहला बोला, मैं रोज प्रार्थना करता हूँ कि सभी भेडें, वो सब ठीक ठाक रहें और घर वापस आ जाएं। कोई भेड ठंड में खोना जाए, मैं यही प्रार्थना करता हूँ। ये अग्यानी मूर्ख, ये समझता है कि ये प्रार्थना है। फिर उसने दूसरे आदमी से पूछा, उसने भेड की सेहत और बाकी चीजों के बारे में कहा। तीसरे आदमी ने अपने बालों और भेड के बालों में जूओं की बात की। वो नहीं चाहता था कि भेडों को जूएं हों, इसलिए वो चाहता था कि सभी जूएं बाहर आ जाएं, मगर वो नहीं चाहता था कि जूएं मर जाएं, इसलिए वो चाहता था कि जूएं कहीं औ जाकर अच्छे से रहें। उसकी प्रार्थना कुछ ऐसी थी स्थानिय भाषा में। तो बैप्टिस ने सोचा ये मुर्खता है, इन लोगों को संत कहा जा रहा है। मैं काम करता हूँ, मैं अभी आपको बैप्टाइज करके बैप्टिजम में कनवर्ट करता हूँ। और आप इस प्रार्थना को सीखिए और उसने उन्हें एक लंबी प्रार्थना सिखा दी। वो बहुत अनपड़ लोग थे, उन्हें ये प्रार्थना सिखाने में तीन-चार दिन लगे। इसके बाद इस धर्मांतरण से बहुत संतुष्ट होकर बैप्टिस्ट पादरी जील से होकर वापस जाने लगा। तभी तीनों आदमी पानी पर दौरते हुए आये। आधे रास्ते तक आकर बोले, चौथी पंक्ती क्या थी? हमें याद नहीं। उसने इन लोगों को पानी पर दौरते हुए आते देखा, फिर वा बोला, नहीं, नहीं, मैं आपको कोई प्रार्थना नहीं सिखा सकता, आप वापस जाएए, आप अपनी प्रार्थना कीजिए, लगता है कि वो मेरी प्रार्थना से बहतर काम करती हैं। तो बात संस्कृत भाषा या लैटेन या ग्रीकी नहीं हैं, बस इतना है कि आप प्रार्थना मैं हो जाते हैं। प्रार्थना मैं होने का अर्थ है कि आपको बड़ा नहीं होना चाहिए। भारत में हम इसे उपासना कहते हैं। ये शब्द बहुत सुन्दर है। उप आसना, उप का अर्थ है सहायक, आसन का अर्थ है बैठने की जगा, यानि अपने जीवन में आप मुख्य जगा पर मत बैठी, आप बगल की जगा पर बैठी, आप अपने ही जीवन में एक छोटी जगा पर बैठे हैं, किसी और ने कोई और चीज आपके जीवन में मुख एक छोटा बना लिया है, कुछ और बड़ा हो गया है, ये कुछ और भगवान है, गुरू या पती या पतनी या बच्चा या कोई चीज, इससे फर्क नहीं पड़ता, आप प्रार्थना महीं हो सकते हैं, तो प्रार्थना एक गुण है, तो आप मंत्र के बारे में जो बोल र कुछ मंत्र हैं, जो भावना के साथ कड़बढ हो जाएंगे, आपको उसे विज्ञान की तरह सही तरीके से करना होगा, वो कैमिस्ट्री की तरह है, आपको उसे उसी रूप में सही तरीके से करना होगा, तभी वो काम करेगा, मगर इन दिनों अधिकांश लोगों में ऐसी स और वो हर चीज को मिला देते हैं, और आप इसे करने वाले लोगों में कोई खास अंतर नहीं पाते हैं, सिर्फ इसलिए क्यूंकि उनके अंदर जरूरी जिवन्तता नहीं होती, उनके अंदर जरूरी समझ और जागरुकता नहीं होती, जैसा कि मैंने पहले कहा, जरूरी जाग कर रहे हैं, वो सुस्थ हो जाते हैं, क्रिपया देखिए, ऐसा दोहराव के कारण हैं, जरूरी जागरुकता के बिना दोहराना मन को सुस्थ बनाता है, आप देखेंगे, दुनिया में तमाम तरह के मूर्ख हैं, मगर धार्मिक मूर्ख बाजी मर जाते हैं, सिर्फ इसलिए क्यूंकि धार्मेख होने की प्रक्रिया में कहीं न कहीं आप बहुत मूर्ख हो जाते हैं धर्म का अर्थ है कि ये सबसे उंची बुद्धी है धर्म का अर्थ है कि आप में सभी सीमाओं से परे जाने की समझदारी है इसका यही मतलब है मगर आज आपाएंगे कि अधिकांश लोग, जो खुद को धार में कहते हैं, वो सबसे मूर्ख लोग हैं वो दुनिया में सबसे मूर्खता पूर्ण चीजे करते हैं ये सिर्फ दोहराव के कारण हुआ है प्रार्थना दोहराव बन गई है रार्थना गुण नहीं बनी है